हिमाचल ललित कला परिशद के एक महत्पून बैठक सोलन में हुई इस बैठक में मुख्य मंत्री जैराम ठाकुर के सोलन दौरे के दौरान परिशद द्वारा उनसे मुलाकात करने का निर्न लिया गया और यह चर्चा की गई की इस दौरान मुख्य मंत्री को परिशद एक मांग पत्र सौपेगा जिसमें जमा एक वजमा दो की कक्षाओं में फाइन आर्ट्स को अनिवारे बनाने के लिए मांग की जाएगी इसके अलावा डाइट में फाइन आर्ट्स परवक्ताओं के खाली पड़े पदों को भी भरने की मांग की जाएगी मैं डॉक्टर का मिश्व शर्मा माचल ललित कलाब परिशद की ओर से यहां सोलन में आज हमने एक परिशद की मीटिंग की जिसमें हमारे कलाब परचार परसार एगन शिक्षा के उपर चर्चाएं हुई वर्तमान में चित्रकला विशे की जो स्थिती है वो आज सब के सामने समुख है जहां तक स्कूलों में देखा जाता है छटी से दस्वी कक्षा तक चित्रकला जो है पढ़ाई जाती है उसके बाद BA और MA में यह विशे फाइन आर्ट के रुप में पढ़ाया जाता है जबकि बीच में प्लस वन और प्लस टू कक्षाओं में विद्यार्थी इस चित्रकला विशे या फाइन आर्ट विशे को पढ़ने में पढ़ने से वंचित हो रहे हैं जबकि हिमाचन प्रदेश श्कूल शिक्षा बोर्ड द्वारा इसका पाठेकरम निर्धारित किया हुआ है प्रतिवर्ष प्राइवीट रूप से प्रिक्षाएं लिए जाती है तो इसी तान संदर्भ में हम 10-15 सिदस्यों ने इकटे होकर के चर्चा की और एक कारेकरम बनाय कि सोलन में आगामी साथ तारिक को जब माननी मुख्यमंतर जी सोलन आएंगे तो हम अपनी मंगे उनके समक्ष रखेंगे हमारी मंगे इस प्रकार से है प्रदेश की विद्यालेव में दस जमा दो और दस जमा एक में फाइन आर्ट विशे नियमित रूप से लागू किया ज आचार्य की नियुक्ति की जाए नमबर तीन डाइट्स में फाइन आर्ट प्रवक्ता के कई वर्षों से पद खाली पड़े हैं उनको भरा जाए नमबर चार कक्षा 6 से 10 तक चित्रकला विशे का जो पाठ्यक्रम है वो कई सालों से लगवक तीस सालों से वही पाठ्यक्रम चल रहा है उसमें सुधार और परिवर्तन कर इस विशे को अनिवारे रूप से लागू किया जाए नमबर पांच विद्यालेव में रिक्त कला अध्यापकों के पदों को भरा जाए परदेश के महाविद्यालेव में दृष्यकला चित्रकला एवं मूर्थीकला अपन कला विशे के सायक अचारे की निवक्ति है तू सेट यानि के स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट उन्हा से प्रारम किया जाए तो ये हमारी मुख्य मंगे हैं जिनको हम मुख्य मंतरी माननी मुख्य मंतरी के समक्ष रखेंगे